वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके एंटरटेनमेंट के लिए होती है, ना कि किसी एक्टर या डायरेक्टर की बुराई करने के लिए, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा दिल पर ना लें। Thank you. इस सीन में उमैर जब मुतहर के बच्चे को उठाने के लिए उसके घर आता है तब उमैर के हाथ में एक घड़ी होती है और फिर जब उमैर बच्चे को लेकर अपने घर वापस आता है तो वो घड़ी इसके हाथों से गायब हो जाती है। और फिर जब उमैर चलकर अपने बाप के साथ यहाँ आकर बैठता है तो वहीं गायब हुई घड़ी जादू से इसके हाथ में वापस आ जाती है। अनीका जब उमैर को बच्चा उठाने से रोक रही होती है तब अनीका के ये वाले हाथ में एक चूड़ी और एक अंगूठी होती है। और फिर जब अनीका मुतहर के साथ यहाँ पर खड़ी होती है तो अनीका के हाथ में कोई भी चीज़ नज़र नहीं आती। फातिमा जब अपना बच्चा लेकर यहाँ पर खड़ी होती है तब फातिमा के ये वाले हाथ में एक अंगूठी होती है। और फिर जब फातिमा नमाज पढ़ने के लिए आती है तो वो अंगूठी इसके हाथों से गायब हो जाती है। अनीका जब बच्चे के लिए परेशान होकर खड़ी होती है तब अनीका के गले में एक चैन होती है। और फिर जब अनीका अजलान का मुतहर को बताने के लिए आती है तो अनीका के गले में कोई भी चैन नज़र नहीं आती।
मारो मुझे, मारो मारो, नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार मजाक।
फातिमा जब यहाँ पर बीमार पड़ी होती है तब ये साफ नजर आ रहा है कि उमैर का घड़ी वाला हाथ दूसरे हाथ के ऊपर होता है और उसी टाइम जब कैमरा सामने से व्यू लेता है तो उमैर का घड़ी वाला हाथ दूसरे हाथ के नीचे आ जाता है। सुल्ताना जब यहाँ पर खड़ी होती है तब इसके सर के सारे बाल इसके कांधे के ऊपर होते हैं, लेकिन जैसे ही कैमरा जूम लेता है तो इसके बाल इसके कांधे के ऊपर नहीं बल्कि पीछे हुए नजर आते हैं। और फिर जब कैमरा दूर से व्यू लेता है तो सुल्ताना के बाल दोबारा से इसके कांधे के ऊपर वापस आ जाते हैं। भाई लोग वीडियो पसंद है तो उसे लाइक, कमेंट और शेयर कर दो। ऐसी वीडियो मजीद देखने के लिए Pakistani Drama Sins चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।